Hello everyone, welcome to coconut IAS and ये अपनी सीरीज है Economy Current Affairs. इसमें हम THE HINDU में जो इकोनॉमी से रिलेटेड आर्टिकल्स आते हैं उनको डिस्कस करते हैं। आज हम चार आर्टिकल्स को डिस्कस करेंगे। जो फर्स्ट वन है ये है जो यूनियन और स्टेट गवर्नमेंट्स हैं, ये जो नए प्रोजेक्ट्स में इन्वेस्टमेंट होती है, न्यू इन्वेस्टमेंट जो होती है वो 41.6% से कम हो गई है, है ना, तो इससे रिलेटेड है। एंड जो सेकंड आर्टिकल है ये है सर्विस एक्सपोर्ट प्रमोशन काउंसिल है, उन्होंने बोला है कि हमारा जो सर्विस सेक्टर है उसमें एक्सपोर्ट को हम डबल करेंगे नेक्स्ट फाइव ईयर में, तो इससे रिलेटेड है। जो थर्ड न्यूज़ है वो है अपनी खरीफ सीजन से रिलेटेड कि अब की बार जो खरीफ सीजन है इसमें मतलब जो, अ, सोइंग सीजन होता है, प्लांटिंग होती है, वो कम हुई है और वो मतलब मानसून कम हुई है, मतलब बीच में मानसून स्लो डाउन हो गई इस वजह से। एंड जो फोर्थ न्यूज़ है ये फ्यूल डिमांड से रिलेटेड है कि जून मंथ जो था अभी अपना उसमें फिर से रिबाउंड हुई है, फ्यूल की डिमांड ज़्यादा बढ़ी है एक बार, तो इससे रिलेटेड हम देखेंगे पूरा। फर्स्ट से स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट हमारी यही कि जो न्यू इन्वेस्टमेंट है from union and state governments that fell by 41.6% from the from quarter four of the last year to the quarter one of this year. मतलब जो, उम, यही कि इसमें जो यूनियन और स्टेट गवर्नमेंट्स हैं उनका जो इन्वेस्टमेंट होता है, नया इन्वेस्टमेंट होता है, गवर्नमेंट सेंट्रल गवर्नमेंट करती है एंड स्टेट गवर्नमेंट्स करती हैं, तो वो इन्वेस्टमेंट होता है। अगर हम 20 और 21 का लास्ट क्वार्टर का देखें और इस, इस जो ईयर है, ये 21-22 वाला ईयर फाइनेंशियल ईयर है, इसका क्वार्टर फर्स्ट से कंपेयर करें तो कम हो गई है 41.6% से। तो डेटा हमें याद नहीं रखना, हमें याद रखना है, हमें ओवरऑल इकोनॉमी समझना है इसमें से कि मतलब डिमांड मतलब इन्वेस्टमेंट कम हुआ है, दैट मीन्स स्लो हुआ है ना, इन्वेस्टमेंट कम हुआ है पिछले क्वार्टर की बजाय इस क्वार्टर में, जो लास्ट ईयर का क्वार्टर था उसकी बजाय इस क्वार्टर में। तो यही कि एक तो सेकंड वेव थी, मतलब ये सेकंड वेव तो सबको पता है कि सेकंड वेव था। दूसरा यही स्टीप डिक्लाइन हुआ है न्यू इन्वेस्टमेंट प्रोजेक्ट्स गवर्नमेंट्स की साइड से स्टीप डिक्लाइन हुआ है, है ना। और दूसरा टोटल ओवरऑल अगर देखें गवर्नमेंट का और जो दूसरी प्राइवेट इन्वेस्टमेंट है पूरा देखें फ्रेश इन्वेस्टमेंट है ना, जो नया इन्वेस्टमेंट होता है इकोनॉमी में, वो टोटल 18% से डाउन हुआ है। तो हमें ये देखना कि दोनों में ही डाउन गया, मतलब कम हुआ है इन्वेस्टमेंट। गवर्नमेंट ने, जबकि गवर्नमेंट में जो रिवाइवल प्लान चलाया था है ना, जो पुश दिया था अभी अभी फिर से दिया है, उस टाइम पे भारत मतलब पिछली बार वो आत्मनिर्भर भारत प्रोग्राम था और अब फिर से फ्रेश रिवाइवल के लिए पुश किया है, इसकी बजाय फिर भी मतलब उस टाइम जो पुश दिया था उसी की बात हो रही है ऑब्वियसली कि लास्ट क्वार्टर से इस क्वार्टर का हम कंपेयर कर रहे हैं, तो फिर भी मतलब पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर जो इन्वेस्टमेंट है वो कम हुआ है, है ना। एंड इरिगेशन जो मैन्युफैक्चरिंग और इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर है, इरिगेशन सेक्टर है, मैन्युफैक्चरिंग है, इंफ्रास्ट्रक्चर है, उस सब में मतलब डाउन गया है, वो सब में फॉल हुआ है इन्वेस्टमेंट का। प्राइवेट सेक्टर जो है उसमें मतलब डिक्लाइन तो हुआ है, कम डिक्लाइन हुआ है प्राइवेट इन्वेस्टमेंट का, जो प्राइवेट इन्वेस्टमेंट जो करता है, बट जो बट ये रीज़न ये है कि जो प्राइवेट मैन्युफैक्चरिंग हुआ है ना, प्राइवेट में जो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर होता है उसमें इंक्रीज हुआ है, लेकिन उसमें प्राइवेट अगर मैन्युफैक्चरिंग की बात करें तो उसमें भी सिर्फ चार ही मैसिव प्रोजेक्ट हैं, है ना। और वो चार बड़े प्रोजेक्ट हैं, इस वजह से मतलब हमें लग रहा है कि प्राइवेट इन्वेस्टमेंट इंक्रीज हुआ है। और वो चार इन्वेस्टमेंट हैं, वो चार बड़े इन्वेस्टमेंट गुजरात में हैं। जैसे एक तो रिलायंस का है गुजरात में ग्रीन एनर्जी कॉम्प्लेक्स, जो सिक्सटी थाउजेंड करोड़ ऐसे कुछ है शायद उसकी amount. And two PVC units हैं गुजरात में ही, दो पीवीसी यूनिट लगाई जा रही हैं बाई अडानी ग्रुप के द्वारा, तो दो उसकी हो गई। एक है कॉपर स्मेल्टर लगाया जा रहा है वेदांता। तो ये चार मैसिव प्रोजेक्ट हैं, यही कंक्लूड करके मतलब मैन्युफैक्चरिंग को इंक्रीज कर देते हैं, प्राइवेट मैन्युफैक्चरिंग को, है ना। और जो टोटल इन्वेस्टमेंट की बात की जाए तो अकेले गुजरात में वन बाई थ्री मतलब इन्वेस्टमेंट हो गया टोटल का। ऑल जो न्यू इन्वेस्टमेंट है उसमें से वन बाई थ्री तो गुजरात अकेले स्टेट में ही लगा दिया है। अगर दूसरे नंबर पे बात करें कि दूसरे नंबर पे सबसे ज़्यादा इन्वेस्टमेंट कहाँ है, तो ये महाराष्ट्र में है। तो इससे हमें ये समझना है कि इकोनॉमी में ऐसा नहीं है कि इन्वेस्टमेंट हो रहा है और हम फिगर से हम देख लें कि इन्वेस्टमेंट पॉजिटिव में जा रहा है, प्राइवेट इन्वेस्टमेंट हो रहा है पॉजिटिव भी है, तो ऑल इंडिया में एक इक्वल इन्वेस्टमेंट नहीं हो रहा, पर्टिकुलर जगह पे ही मतलब इन्वेस्टमेंट जब हो रहा है तो इससे हम मतलब ये तो जस्टिफाई नहीं कर सकते ना इक्वल जस्टिफिकेशन है और सब जगह एम्प्लॉयमेंट बढ़ेगा और सब जगह ये होगा वो होगा, क्योंकि एक ही एरिया में सब कुछ हो रहा है और दूसरा एरिया में इन्वेस्टमेंट नहीं हो रहा है। टोटल का वन बाई थ्री अकेले गुजरात में एक ही जगह पे है ना, और चार ही कंपनी का इन्वेस्टमेंट हो गया है, तो उसमें मतलब इक्वलिटी तो कहीं है ही नहीं, मतलब इंक्लूसिवनेस नहीं है, मेन चीज़ ही है। इंक्लूसिव होता है ना सबको साथ लेके सबका विकास, मतलब ऐसी बात नहीं है इसमें। इससे हम थोड़ा ये कंक्लूजन निकाल सकते हैं। एंड अगला ये कि फॉरेन इन्वेस्टमेंट की बात की जाए तो वो कम है, स्लिप हुआ है। एंड इलेक्ट्रिसिटी और ट्रांसपोर्ट जो सर्विसेज इन्वेस्टमेंट है वो भी कम हुआ है, इलेक्ट्रिसिटी का भी कम हुआ, ट्रांसपोर्ट सर्विसेज का कम हुआ है। मतलब हम इस क्वार्टर की और पिछले बार जो क्वार्टर था उनका कंपेयर कर रहे हैं, है ना। तो एंड हॉस्पिटल जो न्यू हॉस्पिटल में इन्वेस्टमेंट है, नए हॉस्पिटल बनाने में वो बढ़ा, इंक्रीज हुआ है, मतलब नए हॉस्पिटल ज़्यादा बनने स्टार्ट हुए हैं। एंड तो हमें क्या करना चाहिए मतलब इस टाइम पे, यही की सजेशन ये है कि इन जो नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर pipeline project था, है ना, एन आई पी जो प्रोजेक्ट था, नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर pipeline project, उसको पुश करना चाहिए। एक चीज़ तो ये, मतलब उसको पुश करेंगे तो बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट, गवर्नमेंट का जो इन्वेस्टमेंट है, पब्लिक इन्वेस्टमेंट है, वो इंक्रीज होगा। एंड इससे जो प्राइवेट इन्वेस्टमेंट है उसको भी पुशअप मिलेगा, उनका सेंटिमेंट्स भी राइज होगा जो प्राइवेट है, और वो भी इन्वेस्टमेंट करेंगे। अभी इकोनॉमी में काइंड ऑफ स्टेगनेशन और ऐसी सिचुएशन है ना, तो उससे बाहर निकलने के लिए इन्वेस्टमेंट की ज़्यादा ज़रूरत है, मैसिव इन्वेस्टमेंट की। उसे जॉब जनरेट होंगी और डिमांड बढ़ेगी और वही सारा प्रोडक्शन होगा, सप्लाई इंक्रीज होगी, ये जो पॉजिटिव सर्कल होता है हमारी इकोनॉमी का वो स्टार्ट होगा। तो हम ये देख लेते हैं कि national infrastructure pipeline project क्या है, है ना। तो ये बड़ा ही मतलब बड़ा प्रोजेक्ट है, बहुत बड़ा, एन आई पी शॉर्ट में। ये 2019-20 का जो बजट था उसमें फाइनेंस मिनिस्टर ने मतलब इसको अनाउंस किया था। एंड उस टाइम पे ये आउटलेट, आउटले कितना था, कितने का प्रोजेक्ट है, ये है 100 लाख करोड़, मतलब 100 लाख करोड़ का प्रोजेक्ट है फॉर नेक्स्ट 5 ईयर के लिए। 2020 से 2025 तक नेक्स्ट 5 ईयर में हमें 100 लाख करोड़, 100 लाख करोड़ का इन्वेस्टमेंट करना है, है ना। और हमारा इसमें, इसमें ही टारगेट था कि हम अपनी इकोनॉमी को 2025 तक, मतलब 2025 तक 5 ट्रिलियन इकोनॉमी बनाएंगे, इसलिए हम इतना इन्वेस्टमेंट करेंगे और हमारी इकोनॉमी है 5 ट्रिलियन इकोनॉमी होगी बाय 2025। और वर्ल्ड क्लास इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोवाइड करनी थी, इन्वेस्टमेंट को अट्रैक्ट करना था, डोमेस्टिक इन्वेस्टमेंट हो चाहे फॉरेन इन्वेस्टमेंट हो। और हमें जो इंफ्रास्ट्रक्चर बनानी थी वो दोनों ग्राउंड पे बनानी थी, इकोनॉमिक इन्वेस्टमेंट भी एंड सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर भी। सोशल मतलब एजुकेशन, हेल्थ, इन सब चीज़ों में, एंड इकोनॉमिक भी बनानी थी। एंड फिर इसके लिए प्रोजेक्ट के लिए जो पहले टास्क फोर्स बनाई थी, है ना, एक टास्क फोर्स बनाई थी, उन्होंने रिकमेंडेशन जैसे दी थी कैसे क्या हो। तो ये जो इनके चेयरमैन थे वो थे अतानु चक्रवर्ती एंड ये अपना एन आई बी तो था। इन्होंने, इन्होंने रिकमेंडेशन दी थी इन्वेस्टमेंट की कि 111 लाख करोड़ की रिक्वायरमेंट है, है ना, triple one lakh crore next 5 year के लिए। और इसे मतलब कई सारे उन्होंने बताया था कि एसेट जो भी हमारे एसेट हैं उनको सेल कर दो, उनको बेच दो, मतलब पैसे जनरेट करने के लिए, रेवेन्यू लेने के लिए। एंड जो हमारी बॉन्ड मार्केट है ये स्ट्रेंथन करो, मतलब ऐसे काफ़ी सारे इन्होंने सजेशन दिए थे। एंड और इस, इसमें क्या था, मतलब इसमें जो फ्यू मतलब मेन सेक्टर जो पिक किए थे वो थे एनर्जी, सबसे ज़्यादा इन्वेस्टमेंट मतलब एनर्जी का था, एनर्जी का रेशो था 24%, फिर था रोड्स में इन्वेस्ट करो 18%, फिर अर्बन प्रोजेक्ट्स में 17% एंड देन था रेलवे 12%। तो ये सीरीज भी थोड़ी सी याद रख लेनी है कि सबसे ज़्यादा एनर्जी था, फिर रोड था, फिर अर्बन प्रोजेक्ट्स हैं, देन रेलवे है। एंड सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट मतलब यही कि शेयर कितना क्या है, तो यूनियन का जो शेयर है वो 39% है, स्टेट्स का कितना 40% है और प्राइवेट सेक्टर 21%। तो जैसे स्टेट्स का 40 है, यूनियन का 39 है, मतलब स्टेट से एक कम, और वो एक ऐड किसमें हो गया प्राइवेट सेक्टर में 21। तो ये रेशो याद रखना है 39, 40 एंड 21 का। एंड अतानु चक्रवर्ती इसमें एक टास्क फोर्स थी एंड रेशो ये energy, road, urban project, railway का देख लिया है। एंड इसमें क्या था, हमें 5 ट्रिलियन इकोनॉमी 2025 तक बनाना था। तो ये जो प्रोजेक्ट है ना, जो अब कोविड की वजह से इस प्रोजेक्ट का भी कोई अता पता नहीं है, जो सिचुएशन हुई है, तो लेकिन हमें इसको फिर से पुशअप करना पड़ेगा इसी प्रोजेक्ट में। इसके थ्रू हमें इन्वेस्टमेंट करना है, जैसे प्राइवेट सेक्टर भी करेगा, स्टेट्स भी करेंगे, यूनियन भी करेंगी, है ना, यूनियन गवर्नमेंट भी करेगी। तो अगर इसको पुशअप करेंगे, हमें सबसे ज़्यादा ज़रूरत है, तो हमारी जो इकोनॉमी है वो रिवाइव करेगी, है ना। यही न्यूज़ थी इसमें। ओके, अगला हम सेकंड न्यूज़ देखते हैं। ये है सर्विस, मतलब जो अभी सर्विस एक्सपोर्ट प्रमोशन काउंसिल है सर्विस सेक्टर से रिलेटेड, तो उन्होंने बोला है कि नेक्स्ट 5 ईयर में हम अपने एक्सपोर्ट को, जो सर्विस सेक्टर का एक्सपोर्ट है उसको डबल करने, करने वाले हैं, मतलब करेंगे ना, रोड मैप बनाए कि कैसे क्या करेंगे। तो इनका इसमें यही आर्गूमेंट है कि नेक्स्ट 5 ईयर में अगर हमें डबल करना है तो हमें भी जो नई फॉरेन ट्रेड पॉलिसी आएगी अभी, जो अभी बनेगी नई फॉरेन ट्रेड पॉलिसी, तो उसके अंदर सर्विस सेक्टर को भी जो सर्विस एक्सपोर्ट के लिए इंसेंटिव दिया जाए, जैसे मर्केंडाइज एक्सपोर्ट के लिए दिया, दिया जाता है। जो मर्केंडाइज एक्सपोर्ट होता है टेक्सटाइल वगैरह वाला, कपड़े वाला, तो उसमें जो इंसेंटिव दिया जाता है, वो एक्सपोर्ट कर रहा है कोई बंदा, मतलब कोई कंपनी, तो इसी तरह हमें सर्विस सेक्टर को भी सपोर्ट किया जाए। जैसे सर्विस के एरिया है, टूरिज्म है, हॉस्पिटलिटी है, लॉजिस्टिक है, मेडिकल वैल्यू ट्रैवल है, मतलब मेडिकल के लिए यहाँ आते हैं बाहर कंट्री से बहुत सारे लोग, तो उस पर फोकस किया जाए इन सेक्टर्स पे और उनको इंसेंटिव दिया जाए, प्रोमोट किया जाए एक तरह से। जैसे इन्होंने बताया कि नेटफ्लिक्स है, है ना। तो उन लोगों ने मतलब इंडिया में अभी फैसिलिटीज़ ओपन की हैं अपना पोस्ट प्रोडक्शन के लिए, जो स्टूडियो होता है उसके बाद पो-, पोस्ट प्रोडक्शन के लिए उसमें इन्वेस्टमेंट किया, अपना स्टूडियो वगैरह खोले हैं यहाँ पे, तो बाहर से इन्वेस्टमेंट आई है। और अदर कंट्रीज़ को भी इस तरह हम अट्रैक्ट कर सकते हैं, है ना। ये तो नेटफ्लिक्स वगैरह सर्विस सेक्टर में आते हैं, सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं, फाइनेंशियल सर्विसेज हैं, ऐसे बहुत सारी सर्विसेज होती है ना, बैंकिंग, फाइनेंशियल, ये सब। एंड, uh, फिर बोला कि यही कि इंफ्रास्ट्रक्चर और ह्यूमन स्किल्स की हमें ज़्यादा से ज़्यादा ज़रूरत है, मतलब डेवलपमेंट की। एंड एजुकेशन में भी इंडिया में जैसे 2019 और 20 की बात की जाए तो 45,000 फॉरेन स्टूडेंट्स हमारे यहाँ स्टडी करने के लिए आए थे, है ना। तो मतलब 45,000 स्टूडेंट्स हमारे यहाँ पढ़ने के लिए आए, तो एजुकेशन पे भी हम, अ, अगर इन्वेस्ट करेंगे तो नेक्स्ट 3-4 टाइम्स मतलब ज़्यादा हो सकते हैं, इसमें ज़रूरत है हमें इस सर्विस, ये भी एजुकेशन भी सर्विस सेक्टर में है। तो इनकी जो सर्विस एक्सपोर्ट प्रमोशन काउंसिल है, इन्होंने यही कहा है कि जो नई फॉरेन पॉलिसी मिले उसमें हमें इंसेंटिव वगैरह दी जाए, हमें सपोर्ट किया जाए, मतलब हमें इतना नहीं कि मर्केंडाइज जितना भी कर दो, लेकिन हमें एक लेवल प्लेइंग फील्ड तो एटलीस्ट सर्विस सेक्टर को मिलना ही चाहिए। मतलब ये इनकी, अ, सिफारिश, मतलब एक तरह से इनका, अ, रोड मैप था या आर्गूमेंट था। एंड अगला हम देखते हैं अपनी थर्ड, थर्ड न्यूज़ है खरीफ से रिलेटेड। जो खरीफ सीजन हमारा है तो उसमें जो प्लांटिंग होती है, मतलब खरीफ जो फसल लगाई जाती है उसमें डाउन हो गई है, मतलब उतना ज़्यादा सोइंग नहीं हुई, उतना ज़्यादा हमने, अ, खरीफ की फसल नहीं लगाई। लास्ट ईयर के अगर हम कंपेयर करें तो वो कम है, है ना। और इसका रीज़न ये बताया कि जो मानसून रेन है, मानसून अभी आया है, वो टेपर ऑफ हो गया इन बिटवीन, मतलब कि बीच में मानसून स्लो डाउन होगी। स्टार्टिंग में जब जून में आई थी, 1 जून से, तो अच्छी बारिश आई थी, मतलब अच्छा मानसून था, बट उसके बाद में स्लो डाउन हो गया, उसमें कम हो गया, है ना। और ये जो सब किसने बताया, ministry of agriculture and farmer welfare ने बताया है, है कि बीच में ये ऐसे ऐसे। लेकिन, अ, मुझे एक डाउट ये भी है कि कल मैंने जो न्यूज़ डिस्कस की थी जो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस की थी, तो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने कल आर्गूमेंट दिया था कि इंडिया में रिवाइवल होगा इकोनॉमी का, क्योंकि हमारी अच्छी बारिश हो रही है और अच्छी हमने अब की बार जो हमारी जो सोइंग सीजन है उसमें ज़्यादा मतलब शो हुआ पिछली बार की बजाय, ज़्यादा हमने पैदावार होगी, ज़्यादा हमने बोया है, ज़्यादा एरिया कवर किया है खरीफ में, और हमारा मानसून अच्छा रहा है, तो हमें पॉजिटिव ग्रोथ देखने को मिलेगी और जो फूड प्राइसेज हैं वो हमारे ठीक हो जाएंगे। लेकिन आज मिनिस्ट्री ऑफ, अगर मैं डिस्कस कर रही हूँ मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर और फार्मर वेलफेयर की, तो इनका आर्गूमेंट है कि कम हुआ है पिछली बार की बजाय और मानसून भी बीच में टेपर ऑफ हो गया है। तो मैं अभी कंफ्यूज हूँ कि मैं कल वाली न्यूज़ को मानूँ या आज वाली को, बट ठीक है, हम डिस्कस कर रहे हैं, जो भी होगा फर्दर लेटेस्ट आती जाएंगी न्यूज़ और हम उसके अकॉर्डिंग देखे जाएंगे। हमें कहीं लिखना तो नहीं है, हमें अंडरस्टैंडिंग के लिए, है ना। तो ठीक है। एंड, uh, जो ये समर था, मतलब जो हमें जो समर में इस टाइम जो हम लगाते हैं खरीफ सीजन, ये होता है जून से अर्ली अगस्त तक सब लोग अपना खेत में लगाते हैं, है ना। तो ये मतलब ये सीजन है। एंड इसमें मोस्टली राइस, माई राइस जो होती है वो समर की मेन क्रॉप होती है, है ना। समर सीजन में सबसे ज़्यादा राइस लगता है और इसमें भी ड-, कम हुआ है, मतलब इसका भी सोइंग कम हुई है। कॉटन का भी प्लांटेशन कम हुई है। ऑयल सीड्स हैं जैसे सोयाबीन वगैरह सबको लगा लो, तो ये इनमें भी कम हुआ है पिछली बार की बजाय। एंड जो रेनफॉल थी वो अगर जून से अभी तक का लगाएं, है ना, अभी कंप्लीट नहीं हुआ, अभी जुलाई चल रहा है, तो बिलो एवरेज रही है, मतलब फाइव परसेंट रही है, जो एवरेज होती है उससे बिलो एवरेज फाइव परसेंट कम है मतलब। तो ये नॉर्मल सी न्यूज़ थी जो हमने डिस्कस की है। एग्जाम में ऐसा कुछ नहीं है, बस यही है कि खरीफ सीजन होता है, ये गर्मी वाला जो सीजन होता है वो खरीफ सीजन होता है, इसी में राइस लगता है। क्वेश्चन आता है ना कि ये कौन सी, मतलब मोस्टली क्वेश्चन आता है कि ये जो फसल है ये कौन से सीजन में आती है, यू, upsc भी पूछ लेती है कि राइस कौन सी है, कॉटन कौन सी है, ऑयल सीड कौन सी है। तो ये वो ये कि समर सीजन में आती है, ये खरीफ कल खरीफ क्रॉप्स हैं, है ना। अगली न्यूज़ है फोर्थ है, फ्यूल डिमांड है जो जून मंथ में फिर से रिबाउंड हुई है। तो मिनिस्ट्री ऑफ पेट्रोलियम ने बोला है कि जो फ्यूल की डिमांड है पेट्रोल, पेट्रोल की वो भी इंक्रीज हुई है, डीजल की। डीजल सबसे ज़्यादा फ्यूल यूज़ होता है इंडिया में, है ना। जो मोस्ट यूज्ड फ्यूल इंडिया में है वो है डीजल, एंड दोनों की डिमांड इंक्रीज हुई है। दैट मीन्स इससे हम क्या कंक्लूड कर सकते हैं, अगर फ्यूल की डिमांड बढ़ रही है तो एक तो मतलब थोड़े लॉकडाउन हटने स्टार्ट हुए हैं तो मोबिलिटी, व्हीकल्स की मोबिलिटी इंक्रीज हुई है। दूसरा फिर यही कि डिमांड मतलब, मतलब ये हुआ तो इंडस्ट्रीज़ वगैरह में भी डिमांड बढ़ी है, एक सर्कल चलना स्टार्ट हुआ है। अगर डिमांड बढ़ी है दैट मीन्स इन चीज़ों की तो मैन्युफैक्चरिंग वगैरह इंडस्ट्रीज वगैरह सब स्टार्ट हुई है, मोबिलिटी स्टार्ट हुई है, ट्रांसपोर्ट सेक्टर हमारा सही चलेगा, मतलब पॉजिटिव सर्कल हमारा स्टार्ट होगा। ओके, ये सब न्यूज़ हमने डिस्कस कर ली है। एंड आज हम रिपोर्ट्स देखेंगे नीति आयोग की, तीन ही रिपोर्ट्स देखने वाले हैं। तो फर्स्ट है composite water management index, NITI Aayog है, C W M I short में बोलते हैं। Composite water management index NITI Aayog है। Strategy for new India 875 ये किसकी है, नीति आयोग की है। And transformation of aspirational districts ये भी नीति आयोग का है, और ये एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम भी था। And transformation of aspirational district NITI Aayog है। Strategy for new India 875 ये नीति आयोग की है। ये बहुत बड़ी बुक 75 शायद आप लोगों में किसी ने पढ़ी भी होगी, ये रिलीज किए थे, इसमें कुछ पता नहीं कुछ चैप्टर थे तो सही, काफ़ी सारे चैप्टर थे। एंड जो सी डब्ल्यू एम आई है शायद इससे रिलेटेड ये क्वेश्चन आया था upsc में। एंड ये हमने तीन ही देखे हैं आज, नीति आयोग की रिपोर्ट्स हैं। And thank you so much.